प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जग्त प्रसिद्ध हैं. उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें. सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है. इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है. पहले उसे क्लिक कर दें. उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है, उसे क्लिक कर दें. बस हूग गया काम. अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी पिछले कई महीनों से हमने प्रभू के वचन से रोमियो नामक उस्तका ध्यान किया था आज मुझे लगा कि थोड़ा सा बदलाव होना चाहिए इसलिए आईए आज हम प्रभू ईशु के जीवन और प्रभू ईशु की शिट्षाओं की तरफ मुडेंगे प्रभू ईशु के बारे में मैं याद दिला दूँ आज से लगभग छे हजार साल पहले भविश्वाणी हुई थी कि मुक्तिदाता इस संसार में आएंगे लगभग एक हजार के करीब भविश्वाणियां हुई थी प्रभू आएंगे प्रभू अपना जीवन अर्पित करेंगे प्रभू तुमारे लिए बलिदान देंगे और प्रभू तुमको नया जीवन प्रदान करेंगे इन सारी भविश्ववाणियों को पूर्ण करते हुए आज से 2000 साल पहले प्रभू मद्यपूर्व के एक गाउं में एक शिशु के रूप में पधारे जब प्रभू एक शिशु के रूप में मद्यपूर्व में पधारे तो पूर्वी देशों में कई विद्वान जो आकाश का अध्यान करते हैं और जो प्रभू के वच्चन का अध्यान करते हैं उन्होंने अचनक देखा कि अरे आकाश में एक नए तारे का उदै हुआ है इसका मतलब है कि इस दुनिया के मुक्तिदाता का जन्म हुआ है और वो भी पूर्व दिशा में है इस कारण जरूर यहूदियों के प्रदेश में उस मुक्तिदाता का जन्म हुआ है इस तरह से विद्वानों का वो काफिला उन्टों के ओपर प्रभू से भेंट करने के लिए निकला और प्रभू से भेंट करके प्रभू को बहुत सी कीमती चीजें प्रदान की या भेंट की इसके बाद कई सालों के बाद जब प्रभू ईशु तीस साल के हुए तब उनको उनका जब समय आ गया सेवा काल जिसे हम कहते हैं तब प्रभू निकल लिये जन जन की सेवा करने के लिए और उनको मुक्ति का संदेश देने के लिए प्रभू ने उनके जितने अनियाई थे उनमें से बारा लोगों को अपने शिश्व के रूप में चुन लिया प्रभू जहां भी जाते थे ये बारा लोग प्रभू के साथ जाते थे प्रभू जो खाते थे वो लोग वही खाते थे प्रभू जहां रहते थे वही ये लोग रहते थे और इस तरह से लगमक साड़े तीन साल तक इन्होंने प्रभू के साथ रहकर प्रभू की साईरी शि प्रभु को भूख लगी प्रभु सनातन इश्वर हैं लेकिन जब सनातन इश्वर ने मनिश रूप धारण किया तो मनिश के समान ही उनको भूख प्यास ठकावट सबका अनुभव होता था तो जब प्रभु को भूख लगी तो यहां लिखा हुआ है दूर से अंजीर का एक हरा पेड़ देखकर निकट गए कि क्या जाने उसमें कुछ पाए और पत्तों को छोड़ कर कुछ ना पाया क्योंकि फल का समय नहीं था इस पर प्रभु ने उस पेड़ से कहा अब से तेरा फल कभी कोई ना खाए इसका क्या रिजल्ट हुआ ये हम बीसवें पत्में देखते हैं बीसवें पत्में हम देखते हैं सुबह जब वे उधर से जाते थे तो उन्हों ने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सूखा हुआ देखा इस खटना को एक बार जरा हम समझ लें प्रभू अपने शिश्यों के साथ जा रहे थे प्रभू को भूख लगी प्रभू ने अंजीर के एक पेड़ को देखा सोचा कि उसमें कुछ फल होगा इसलिए प्रभू अंजीर के पेड़ के पास गये लेकिन उसमें कोई फल ना पाया प्रभू ने कहा आएंदा तुझ में कभी भी फल ना लगे अगली सुब जब शिश्यों ने उस पेड़ को देखा तो पेड़ ऊपर से लेकर नीचे जड़ तक सूप गया था इस घटना से खास कर जब हम इस घटना को आगे पढ़ते हैं तो इस घटना से एक बात स्पष्ठ है कि प्रभू ने उस पेड़ को शाप दिया था और प्रभु का शाप उस पेड को जो लगा तो पेड पूरी तरह से सूख गया था ये बात क्लियर है लेकिन एक दो चीजें इसमें एकदम से समझ में नहीं आती हैं उदाहरिण के लिए तेर हुए पत के आखर में हम देखते हैं पत्तों को छोड़ कुछ ना पाया क्योंकि फल का समय ना था अब सवाल ये उठता है कि यदि फल का समय नहीं है तो प्रबु स्पेड के पास क्यों गए और यदि फल का समय नहीं है तो उस पेड ने क्या गलती की और प्रबु ने उस पेड को क्यों सजा दी इसका मर्म इसका कारेंट क्या है ये जब तक हम नहीं समझेंगे तब तक इस घटना का मतलब नहीं समझ पाएंगे अंजीर का पेड़ अपने हिंदुस्तान में ज्यादा नहीं होता है महाराष्ट्र के कुछ हिलाकों में मैंने अंजीर का पेड़ देखा है केरल में भी इधरोदर अंजीर के पेड़ दिखते हैं लेकिन वो सब जंगली अंजीर हैं और उसमें जो अंजीर होता है वो खाने के कामका नहीं होता है इंदुस्तान में ज्यादातर जगह जो अंजीर के पेड़ अपने को दिखाई देते हैं वो उसमें अच्छा अंजीर नहीं लगता है बहुत ही कम ऐसी जगह है जहां पर अच्छा अंजिर इंदुस्तान में होता हूँ क्योंकि वो भारती फल नहीं है मद्यपूरु में होने वाले एक फल है मद्यपूरु में बहुत ज़ादा ये पेड़ मिलता है जिस तरह से अपने उत्तर भारत में आप जहां भी चले जाएं वहां नीम का पेड़ दिखता है मेरा गाउं गौलियर वहां तो आप शहर के एक किनारे से लेकर दूसरे किनारे तक चले जाएए हर जगे नीम ही नीम दिखाई देगा हजारों पेड़ है नीम मनिश को वहां पर चाया भी देता है मनिश को तसली भी देता है इसी तरह से मध्यपूर में आप जहां भी चले जाएं वहां सब जगे प्रभु ईशु के समय में अंजीर ही अंजीर होता था सड़क के किनारे लगा हुए नीम किसी का नहीं होता है उसमें यदि किसी तरह का फल लगता हो नीम में तो सरफ नीम का फल लगता है पकने पर थोड़ा मीठा होता है बच्चे लोग उसको थोड़ा बहुत चूस लेते हैं हम भी बच्च्पन में हमने भी जब हम स्कूल से घर जाते थे और भूग लगती थी तो नीम का जो फल है ताजा ताजा यही मिल जाता था चूस लेते थे उसमें खाने के लिए कुछ नहीं होता था लेकिन उस जमाने में मैं 1960 की बात कर रहा हूँ जब भारत में भोजन वस्तु अगरा की बहुत कमी थी तो उस समय नीम का फल ही बहुत मिल जाये तो बहुत बड़ी चीज थी हम चूस लिया करते थे और हमारे माबाब भी हमको प्रोथ साहित किया करते थे क्योंकि नीम में बहुत सारे आउशदी गुन होते हैं और सडक के किनारे लगे हुए ये पेड किसी की व्यक्तिगत संपती नहीं होती थी उसमें से गिरा हुए नीम का फल कोई भी खा सकता था उसे हमारी इलाके में निमबॉली बोलते हैं इसी तरह से प्रभु ईशू के जमाने में मद्धिपूर में आप किसी भी सडक पर निकल जाईए हर जगे अंजीर का व्रिट्ष लगा रहता था महां अंजीर के व्रिट्ष दो प्रकार के होते थे एक जो लोगों ने अपने बगीचों में या बागानों में लगा रखे थे जिसको वे पानी देते थे खाद देते थे और कोशिश करते थे कि वे जादा से जादा उपज दे और जब वो उपज देता था तो अपने अपने farm house में जो पेड़ है उसके एंजीर को लेकर उसको सुखा कर सुरेठित करके रख लेते थे सुखे हुए एंजीर मुझे उम्मीद है आप मैंसे सबने खाए होंगे यहाँ इस शहर में तो काफी आता है और महंगा होता है लेकिन काफी आता है जो वही मद्यपूरु से आता है लेकिन सड़क के किनारे लगे हुए एंजीर किसी की भी संपती नहीं होती थी और सड़क पर जाता हुआ ठका भूखा या परी उन एंजीरों से फल को तोड़ कर खा सकता था उस देश में रहने वाले लोग ये समझते थे कि किस मौसम में अंजीर होता है अंजीर का जो भी मौसम होता है उस मौसम में अंजीर एक्दम से फलों से भर जाता है वो चूँकि किसी के फार्म हाउस में नहीं है सड़क के किनारे लगे हुए पेड किसी की व्यक्तिगर्थ या प्राइवेट संपत्ती नहीं है इसलिए कोई भी उसमें से तोड़ कर खा सकता था इसलिए प्रभू जब उनको भूख लगी तो उस पेड़ के पास गए लेकिन सवाल यह है जब यहां लिखा हुआ है कि अंजीर का मौसम नहीं था तो प्रभू क्यों गए मुझे या आपको जिन्होंने अपने जीवन में जो रोज प्रती दिन अंजीर नहीं देखते हमको नहीं मालूम किस मौसम में अंजीर का फल फल देता है लेकिन प्रभू जो मध्यपूर्व के ही निवासी थे वे इस बात को अच्छी तरह से जानते थे कि अंजीर का फल किस मौसम में लगता है यहां साफ साफ लिखा हुआ है कि अंजीर का मौसम नहीं था प्रभू अंजान नहीं थे उस प्रदेश के निवासी होने के कारण प्रभू जानते थे कि किस मौसम में फल लगता है और किस मौसम में फल नहीं लगता है तो अब सवाल यह है कि जिस मौसम में फल नहीं लगता उस मौसम में प्रभू क्यों उस पेड़ के पास गए उस मौसम में प्रभू ने क्यों उस पेड़ से फल की उमीद की और उस मौसम में जब अंजीर नहीं लगता तब यदि उसमें अंजीर नहीं थे तो प्रभू उस पेड़ से नाराच क्यों हुए उस पेड को शाप क्यों दिया उस पेड की क्या गलती थी इसका एक रहस्य है वो रहस्य है तेरहवे पत में हम देखते हैं दूर से अंजिर का एक हरा पेड देखकर इसमें एक विशेष्टा है यहां यह नहीं लिखा हुआ है कि दूर से अंजीर के एक पेड़ देखकर उसके पास गए बल्कि यहाँ यह लिखा हुआ है दूर से अंजीर के एक हरा पेड़ देखकर इसके पीछे एक मर्म है यह एक रहस्य है अंजीर का अपना मौसम होता है लेकिन अंजिर के कुछ पेड़, सारे पेड़ नहीं, कुछ पेड़ साल में दो बार फल देते थे आपने ऐसा आम का पेड़ देखा है कि जो मौसम में और बे मौसम फल देता है, ऐसा होता है सौ में एक आम का पेड़ ऐसा होता है जिसमें साल के लगबग बारों महीने फल लगता है बहुत कम होता है, ऐसा बहुत कम होता है लेकिन ऐसे पेड़ होते हैं और ऐसे पेड़ मालिक के लिए तो बड़ा अनगरह का कारण होता है क्यों? इसलिए कि जिस मौसम में आम नहीं लगता उस मौसम में यदि आपका फीरड आम दे रहा हो तो उससे कच्छी कैरी तोड़के आप वे मौसम में भी अचार बना लीजिये, वे मौसम चटनी बना लीजिये, वे मौसम आम का शर्बत बना लीजिये. इतना ही नहीं तोड़के यह दिया आप दुकानदार को देंगे तो दुकानदार तो बहुत उचे पैसे आपको देगा क्यों? इसलिए कि यह आम का मौसम नहीं है और इसलिए कहीं से आम मिल जाता है तो लोग शर्बत बनाने के लिए चट्नी बनाने के लिए अन्य उपयोगों के लिए बहुत पैसा देने के लिए तैयार हो जाते हैं जिस तरह से आम का पेड वैसे तो साल में एक ही बार फल देता है लेकिन कुछ बहुत ही सेकडों में से एक पेड दो बार फल देता है और हजारों में से एक पेड साल बार फल देता रहता है इसी तरह से अंजीर का एक स्वभाव था अंजीर के सेकडों पेडों में एक पेड़ ऐसा भी निकल जाता था जो साल में दो बार फल देता था तो जब मौसम नहीं है ऐसे मौसम में जब वो फल देता था तो उसके चिन्ह के रूप में उसमें हरे पत्ते भी आ जाते थे तो आप यदि सडक पर जा रहे हैं और जहां अंजीर के पेड बिना पत्ते के या लगबग मुर्जाय हुए पत्ते के खड़े हुए हैं और उन सैकडों पेडों के बीच में यदि आपको अंजीर का एक ऐसा पेड दिखाई दे जिसमें हरे भरे पत्ते लगे हुए हो तो ग्यारंटी जानिये कि उस पेड में फल भी होंगे बे मौसम में जो अंजीर का पेड फल देता था उसका चिन था उसकी निशानी थी कि उसमें हरे भरे पत्ते होते थे इसलिए प्रभूस पेड के पास गये से मौसम नहीं था लेकिन हरे भरे पत्तों का मतलब ये था कि बे मौसम में मुझ में फल लगे हैं और सड़क किनारे लगा हुआ पेड था जिसका मतलब ये था कि है यात्रियम मैं सरफ भावनात्मक तरीके से बोल रहा हूं अंजीर का पेड बोलता नहीं है लेकिन उसमें पत्ते आये जिसका भावनात्मक या भावात्मक मतलब ये था कि इस सड़क पर जाने वाले सारे यात्रियम तुमको यदि भूक लगी है तो सड़क के किनारे लगे हुए मुझ वरिट्ष के पास आ जाओ क्यों इसलिए कि मुझ में तुमारे लिए फल है और उस फल के प्रमान के रूप में देख लो मैं पूरी तरह से हरे भरे पत्तों से भरा हुआ हूँ तो प्रभू जब उस सड़क पर जा रहे थे तो उस पेड ने जो प्रामिस किया उस प्रामिस को देखके कि इसमें हरे भरे पत्ते हैं जिसका मतलब है कि इसमें फल है भूखे प्रभू उस पेड के पास गए जिससे प्रभू को कुछ मिल सके पास चैने पर पता चला कि पत्ते तो हैं लेकिन संदेश जूट है संदेश क्या है? उस सीजन में जब हरे भरे पत्ते नहीं होते थे उस पेड में उस सीजन में उस मौसम में हरे पत्ते का मतलब है कि मुझ में फल भी है लेकिन पास जाने पर प्रभु को पता चला कि यह तो जूठा संदेश था यह गलत संदेश था प्रभु ने इमीडिटली उसको सजा दी मेरे प्रिये भाईयों और बहनों प्रभु इस संसार के सुरिष्टा है एक पेड़ फल दे या ना दे इससे कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिन प्रभु अपने शिश्यों को कई बातें सिखाना चाते थे हम जब 20 पत से आगे पड़ते हैं तब प्रभु उनको जो बातें सिखाना चाते थे वो सब एक-एक करके देखते हैं लेकिन उसमेंसे मैं आज सिर्फ एक बात आपको बताना चाता हूँ और वो यह है कि ये अंजीर का पेड़ मुझे और आपको दिखाता है सड़क के किनारे लगा हुआ अंजीर का पेड़ उस सड़क के किनारे जो ठका, भूखा, यात्री जाता है उस यात्री को दो चीजें प्रदान करता है एक उसको चाया प्रदान करता है धूम से राहत प्रदान करता है दो सड़क के किनारे लगा हुआ अंजीर का पेड़ जो किसी की संपत्ती नहीं है जो आम जनता की संपत्ती है वो फल के समय गूखे को खाना देता है गूखे को तुर्टी देता है और ये देखा गया है कि अंजीर का पेड़ तो शरीर के लिए एक दम उत्तम भोजन है इतना ही नहीं अंजीर का पेड़ दवा भी है उस जमाने में जब लोगों को फोड़ा हो जाता था तो बाकाईदा पका हुआ अंजीर उसके उपर रखके बान देते थे और उससे चंगाई मिलती थी हमको ताज्यूब नहीं करना चाहिए इसमें कोई ताज्यूब नहीं है क्यों इसलिए कि पेड़ों पौधों इवन घास में तमाम प्रकार के आउश्यदी गुन होते हैं अपन खुद जा ही मिल जाती है तो इस तरह से अंजीर पेड़ लोगों को चाया देता था फल लोगों को आउश्यदी गुन भी देता था और भूख से तृत्ती भी देता था ये अंजीर का पेड़ मुझे और आपको प्रदरशित करता है प्रभू ने इसलिए उस पेड़ को शाप दिया जिससे शिशी इस बात को समझ लें कि ये पेड़ जो लोगों को प्रामिस दे रहा है कि मैं तुमको फल दूँगा इस पेड़ ने गलत प्रामिस किया तो उसको सजा मैं दूँगा मेरे बच्चों तुमको मैंने इस संसार में एक लट्ष के साथ रखा है और उस लट्ष को पूर्ती करने के बदले यदि तुम जूट बोलोगे गलत जीवन जीओगे तो मेरे प्रिये बच्चों इसकी सजा तुमको निश्चित रूप से मिलेगी यदि एक सामान्य पेड यदि इश्वर की सजा से दूर नहीं है तो मेरे बच्चे तुम जिसको अपने जीवन में म होगे तो मेरे बच्चे उसकी सजा तुमको जिरूर होगी ये पेड ये प्रामिस कर रहा था कि मुझ में फल है हरे पते तो हैं चाया है फल है और उस फल को भोजन के लिए और दवा के लिए यूज़ कर सकते हैं अब आईए हमारे स्वैम के जीवन की तरफ मुड कर देखे प्रभु इशु के शिश्य प्रभु इशु के अनियाई जिनोंने प्रभु से एक नया जीवन पाया है जिनोंने प्रभु के द्वारा मुक्ती पाई है जो प्रती दिन प्रभु के संग चलते हैं या जिनसे प्रभु ये उम्मीद करते हैं कि वे प्रती दिन प्रभु के स साथ चलेंगे, वे संसार के सामने एक चित्र रख रहे हैं, क्या चित्र? प्रभु के द्वारा नया जीवन, प्रभु के द्वारा तसली और प्रभु के द्वारा जीवन की जरूरतों की पूर्ती हम अपने समाज के वे अंजीर के व्रिट्ष हैं, जो लोगों को ये चीज प्रदान करता है, और प्रदान करने के लिए प्रभु ने हमको इस समाज में रखा है जरा सोचिए कि यदि सारे मद्यवपूर में लोग अंजीर का पेड़ अपने फार्म हाउस में लगाते थे, जिससे की खेती करके उसका फल ले सकें, तो इस सड़क के किनारे किनों ने पेड़ लगाए, सड़क के किनारे भी उनी लोगों ने पेड़ लगाए, पेड़ अपने उखता था, क्यों उन लोग ने पेड़ लगाए, क्यों सड़क के किनारे वो लोग पेड़ लगाते थे, जिससे की यात्रा करने वाले यात्री को छाया मिल सके, भोजन मिल सके, यदी किसी के पास पैसा नहीं है, तो भी अंजीर के सीजन में वो अपना पेट भर सके exactly इसी तरह से आपको और मुझे प्रभु ने इस संसार में रखा है एक लक्ष है कभी आपने सोचा है क्या कई बार लोग मुझसे कहते हैं शास्त्री जी जीवन से मैं ठक गया हूँ जीवन से मैं उब गया हूँ जीवन से मैं हार गया हूँ अब तो प्रभू से मेरी बिंती है कि है प्रभू मुझे उठा लीजे प्रभू का बच्चा या प्रभू की संतान अपने जीवन में जब इस तरह की बात करता है तो ये इश निंदा है, इश्वर की निंदा है, क्यों? इसलिए कि प्रभू ने मुझे और आपको एक विशेश लेट्ष के साथ इस संसार में रखा है, प्रती दिन की जीवन में वो लेट्ष हमारे जीवन में पूरा होना जरूरी है, और जब हम कहते हैं कि मैं जीवन से हार गया हूँ, ठक गया हूँ, हैरन हो गया हूँ, तो इसका मतलब यह है कि मेरे आपके जीवन में प्रभू ने जो लेट्ष दिया था, वो लेट्ष पूरा नहीं हो रहा है, हम जिस लेट्ष की और हमें दौड़ना है, उस लेट्ष की और दौड नहीं रहे, इसलिए हम ठक हार गये हैं, आप सब जानते हैं, आप सब ने बहुत मैच देखा होगा, या देखे होंगे, एक उदाहरन लें, रेस, मायन लीजे कि पचास लोग दौड रहे हैं, पहले तीन लोगों को महापुरसकर दिया जाएगा, बड़े उत्सा के साथ जो विक्ति दौड रहा है और बहुत आगे पहुँच गया है, अचानक यदि वो दौड ना बंद करके, यदि वो पाले से बाहर निकल जाएगे, अब मैं दौड ना नहीं चाहता, आपको क्या लगेगा, अरे, इसका दिमांग खराब हो गया, कि इसको फस्स प्राइस तो मिलना ही था, और यदि फस मैं तो बहुत दौड़ा हूँ, स्कूल में जब भी रेसिंग प्रतियोगिता होती थी, तो मैं तो उसमें बढ़ चड़के भाग लेता था, क्योंकि मैं बहुत तेज दौडने वाला था, और अक्सर फस्स प्राइस लेके ही पाले से बाहर निकलता था, अब ज़रा सोचें कि मन लीजी रेस चलू है, दौड रहा हूँ और मैं अपने प्रतियोगियों को काफी पीछे छोड़ाया हूँ, और सबको मलूम है कि इनाम मुझे मिलेगा, अचानक मैं दौडना बन करके पाले से बाहर आ जाओंगा, तो आप मेरे बारे में क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि कि अरे उसका दिमांग खराब हो गया है, उसकी बुद्धी ब्रष्ट हो गई है, क्यों? अरे साफ दिख रहा था कि उसको तो इनाम मिलने वाला है, वो सबसे आगे दोड़ रहा था। मैं अब दोड़ने से मना कर रहा हूँ, प्रभू ने मेरे आपके लिए जो रेस, जो दोड़ रखी है, उसकी एक विशेशता है, मनिश्य जब दोड़ने को कहता है, तो सर्फ तीन लोगों को इनाम मिलता है, गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉंज, सोने का मेडल, चांदी का मेडल और का से का, लेकिन प्रभू ने मेरे आपके लिए ये जो दोड़ रखी है, इसमें इसकी विशेशता है ये कि जितने लोग इलट्षी तक पहुँच जाएंगे, उन सब को प्रभू उरसकार देगे, ये मनिश में और प्रभू में फरक है, मनिश के रखे हुए दोड़ मे और प्रभू के रखे हुए दोड़ में फरक है, और इसकारण जब कोई येक्ति कहता है कि मैं तो ठक गया हूँ, हार गया हूँ, मैं जा रहा हूँ, तो कितनी बड़ी गल्ती कर रहा है, क्योंकि ये तो ऐसी दोड़ है जहां पर जो भी लेट्षी पर पहुँचेगा, विशेशता है, उसमें दूसरे को हराने की जरूरत नहीं है, उसमें प्रभू हमसे सर्फ इतना कहते है, बेटा, यहां से चालू करो, सीधे दोड़ते चले जाओ, और वहां लेट्षी पर पहुँच जाओ, ये मत देखो कि तुमारे बगल वाला इधर वाला दोड़ रहा ह तुम तो दोड़ल एच्छे पर पहुचो और मैं तुमको पुरसकार दूँगा, तो ये तो और भी विशेश दोड़ है, उस दोड़ में जहां हर किसी को जीतने की उम्मीद है, हर किसी को पुरसकार दिया जाएगा, उसमें आदी दोड़ दोड़ने के बाद जब हम कहते ह हार गया हूँ, हैरान हो गया हूँ, मैं तो जा रहा हूँ, प्रभु मुझे उठा लीजे, तो ये ईश्वर की निंदा है, जिस प्रभु ने मुझे और आपको दोड़ने के लिए सब कुछ रखा है, उनकी निंदा है, अब इसका अंजीर के प्रेड से क्या संभन्द है, हुए भी कौन है जो निराश हो जाता है जिसके आखें लेट्शी की तरफ नहीं है मतलब प्रभू ने कहा कि बेटा इस संसार में जाओ तुम हर मौसम में फल लोगों को प्रदान करो हर मौसम में चाया प्रदान करो, हर मौसम में फल प्रदान करो, हर मौसम में उनके घावों पर पट्टी बांदो, उनके यख्म को चंगा करो, इन कारियों को करने से जो व्यक्ति हिचकता है, वो है ऐसा व्यक्ति जो ईश्वर निंदा करते हुए कहता है कि मैं तो अपने और बेहनों, हम मैंसे जितने लोगों ने भी प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया है, हम मैंसे हर व्यक्ति को वो नया जीवन पाने के बाद प्रभु ने एक लच्छी के साथ इस संसार में रखा, उस लच्छी की पूर्दी के लिए जो कुछ चाहिए प्रभु ने वो हमको उपलब्द करवाया है, उस लच्छी की तरफ दोड़ना मेरे आपके हर व्यक्ति के लिए जरूरी है, मनिश की दोड़ में सर्फ तीन लोग जीतते हैं, लेकिन प्रभु ने मेरे आपके लिए जो दोड़ रखा है, इसकी विशेष्टा ये है कि दू दूसरे को हराना, दूसरे के साथ प्रतियोगिता, नहीं, आत्मिक जीवन में ना तो दूसरे को हराना है, ना दूसरे के साथ प्रतियोगिता करनी है, करना क्या है, जिस तिन प्रभु के साथ अमने दौड़ना या प्रभु के लिए दौड़ना शुरू किया, उस तिन से बिना थके हुए लट्षे तक दोड़ते रहें। आप कहेंगे कि शास्त्री सर बीच बीच में थोड़ी बहुत थकावट, थोड़ी बहुत निराशा होती है। लेकिन ऐसी थकावट में और ऐसी निराशा में हमको आश्या देने के लिए प्रभु ने अपना वचन रखा है। जाके प्रभु के वचन को खोल कर, प्रभु के वचन को पढ़ते हैं, तब हमको प्रभु के वचन से प्रोग सहन मिलता है। प्रभु स्वैम भी हमारे साथ उस दौड में हैं, हमारी सुरच्छा करते हुए प्रभु भी हमारे साथ साथ चल रहे हैं, हमारी सुरच्छा करते हैं, हमारी मदद करते हैं, तो इस कारण मुझे और आपको ये बात अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि जिस तरह से सड़क के किनारे लगाया हुआ वो अंजिर का पेड़ था जिससे ये उम्मीद की जाती थी कि वो थके हारे यातरी को चाया देगा मौसम में उसको फल देकर उसको भूख से तृप्ति देगा और यदि कोई चोट लगा है किसी को चोट लगी है तो उस चोट में वो दवा या मरहम का कारी करेगा उस अंजिर के समान मेरा और आपका जीवन है उसको लोगों ने इसलिए लगाया कि सड़क जाते हुए हर व्यक्ति को उसका फाइदा मिले प्रभू ने मुझे और आपको नए जीवन पाने के बाद इस संसार में इसलिए रखा कि हर व्यक्ति को मेरे और आपके द्वारा उत्सा मिल सके आप एकदम से कहेंगे कि शास्त्री सर मैं ना तो ज़्यादा पड़ा लिखा हूँ ना मुझे में कोई बड़ी योग्यता है ना ही मेरे पास धन है ना ही मेरे पास संसार के हिसाब से कोई बहुत बड़ी चीजे है इसका रण मैं किस तरह से क्या दूसरे की मदद कर मैं एक छोटा सा उदाहरिंट देना चाहता हूँ इस हौल में मेरी दहनी और आप देखेंगे तो एक चटाई पड़ी हुई है यदि ये चटाई उठाके मैं मोड के आपकी गोदी में रख दू तो आपको अच्छा लगेगा क्या मुझे तो अच्छा नहीं लगेगा सारे दुनिया बर का मैल उसमें है उसे कोई मेरी गोदी में रखेगा तो मेरा क्या होगा तो सवाल यह है कि यदि वो चटाई ऐसी चीज है तो उसको हम उठाके फैंक क्यों नहीं देते उसको जला क्यों नहीं देते जला इसलिए नहीं देते उसको फैंक इसलिए नहीं देते कि वो वहाँ पर एक उदेशी के साथ रखा गया है डाला गया है जिससे कि इस हौल में प्रवेश करने वाले को अपना पैर साफ करने का मौका मिले आप कहेंगे तो शास्त्री सराप के कहने का मतलब यह है क्या कि मैं वो चीज हूँ जिस पर लोग पैर साफ करें जी नहीं मैं जो कह रहा हूं उसका भावार्थ समझे मेरे कहने का मतलब यह है कि इस हौल में जितनी चीज़ें हैं हर चीज का अपना उपयोग है आपने नोट किया होगा कि जब भी मैं संदेश देने के लिए आता हूँ तो अपने साथ स्टील के कप जरूर लाता हूँ इसमें गर्मा गरम अद्रक की चाय है कभी कभी जब गला सूख जाता है तो मैं उससे गला तर कर लेता हूँ तो ये एक ऐसी चीज है जो इतनी जो अपने आप में इतनी बढ़िया चीज है इतनी साफ चीज है कि मैं उसको मुझ से भी लगाने से हिचकता नहीं हूँ मेरे लिए उपयोगी है लेकिन एक बात बताईए कि इस हॉल में सिर्फ ये कब मेरे लिए उपयोगी है क्या हमारे पैर को ठंड से बचाता है वो भी मेरे लिए उपयोगी है मेरी तो आदत है कि जब मैं किसी कमरे में या हॉल में प्रवेश करता हूँ तो वहाँ जो चटाई पड़ी रहती है उस पे पैर जरूर साफ करता हूँ इनमें कौन सी चीज हमारे लिए जरूरी है हर चीज जरूरी है हर चीज का अपना उपयोग है तो उसका मतलब यह है क्या कि जब मुझे प्यास लगे तो मैं चटाई उठा के मुव में रख लूँ जी ने मुझे इंफेक्शन और हो जाएगा तो इसका मतलब यह है क्या कि पैर साफ करने के लिए मैं गर्मा गर्म चाय अपने पैर पर डालू पैर जल जाएगा हर चीज का अपना स्थान होता है हर चीज का अपना उपयोग होता है इसी तरह से प्रभू जब हम को इस समाज में रखते हैं हम में से हर व्यक्ति को चाहे हमारी योगिता बहुत हो पड़ाई लिखाई बहुत हो या हम कम पड़े हो हम में से हर व्यक्ति की जरूरत है वहाँ उस समाज में हर व्यक्ति की जरूरत है इसलिए प्रभू ने हमको वहाँ रखा है इस कारण कोई भी व्यक्ति ऐसा न कहे कि मैं ज्यादा पड़ा लिखा नहीं हूँ, इसलिए प्रभु के राज्यों में मेरा कोई उपयोग नहीं है प्रभु को पड़े लिखे की भी जरूरत है, आधे पड़े की भी जरूरत है, अपड़ लोगों की भी जरूरत है प्रभु को धनी की भी जरूरत है औसत यक्ति की भी जरूरत है गरीब की भी जरूरत है हर समाज में लोगों के एक मिक्स्चर होता है हर प्रकार के लोग होते हैं उसी तरह से प्रभु ईश्व के अनियाईयों का जो परिवार है उस परिवार में पड़े लिखे लोग भी होते हैं, ऐसे भी होते हैं जिनने अच्छरी नहीं माचा है, धनी लोग भी होते हैं, गरीब लोग भी होते हैं, शरीर से तंगरिस्त लोग भी होते हैं, कमजोर आप यदि कहें कि गाड़ी में टायर बड़ी गंदी चीज है क्योंकि उसमें तो सुबह से शाम धूल ही धूल है, कीचड़ी कीचड़ है, गोपर से होके निकलता है, इसलिए हम गाड़ी से टायर हटा के रख देंगे और तब गाड़ी चलाएंगे, ऐसे कोई गाड़ी चलत बड़ी चलते हैं, तब इस बात को भी समझ लें, मेरे और आपके जीवन, चाहे हम कितने पड़े लिखें हो या पढ़ हो, चाहे किसी भी तरह की नौकरी करते हो, उस परिवार में हमारी जरूरत है, उंचे हंजिर के पेड़ की जरूरत है, नाटे हंजिर के पेड़ की जर उस हंजिर की भी जरूरत है जिसके ब्रांचेस बहुत ज़़दा फ्यले हुए हों जिसमें बच्चे आराम से चड़कर खेल सकें जूला बांग सकें हर प्रकार के पेड़ की सडक किनारे जरूरत है उसी तरह से इस प्रभु ईयशू के परिवार में हर व्यक्ति की जरूरत है और हर व्यक्ति से प्रभू कुछ ना कुछ उम्मिद करते हैं इसको मन में रखकर इस बात को समझें कि प्रभू ने मुझे है आपको इस शंसार की जो यात्रा है जिससार की यात्रा के रास्ते पर दोनों किनारे मुझे और आपको अंजीर के समान लगा रखा है जिससे की दूसरे लोगों के जीवन में हम योगदान दे सकें भूखे को भोजन बीमार को दवा ठके हुए को चाया बच्चों को खेलने और आनन के लिए जगर ये सारी चीजे देना जैसे उस अंजीर की ज इम्मेदारी है लेकिन एक शर्त वो शर्त ये है कि मेरे आपके जीवन में जूट नहीं होना चाहिए कपट नहीं होना चाहिए धोखा नहीं होना चाहिए इस एंजीर के पेड़ ने जब हरे पत्ते लगा दिये जिस सीजन में फल नहीं होते उस सीजन में यदी उसमें हरे पत्या आगए, तो वो इस बात की घोषना कर रहा है, कि मैं सैकडों में से एक विशेश अंजीर हूँ, जो उस मौसम में भी फल दे रहा है, जिस मौसम में बाकी अंजीरों में फल नहीं है, वो यात्रियों के लिए इस बात का न्योता था, भूखे हो, उन पेडों में फल न प्रभु उस अंजीर के पास इसलिए गए थे, क्योंकि उस अंजीर ने जाने वाले लोगों को एक प्रामिस दिया था, उनको एक आशा दी थी कि मुझ में हरे पत्ते हैं इस सीजन में इस कारण फल भी होंगे, और जब प्रभु उस पेड़ के पास गए तो पता चला कि उसम यह तो सिर्फ धोका था, तब प्रभु ने कहा कि आएंदा तुझ में कभी भी फल ना लगे, मेरा और आपका जीवन, जब हम इस संसार में रहते हैं, तब अंजीर के समान है, संसार के लोगों को जब हम प्रामिस देते हैं कि मेरे पास आओ, मैं तुमको मुक्तिदाता के पास ले जाओंगा, मुक्तिदाता से जो तसली मिल सकती है, मैं तुम्हेरे साथ वो शेयर करूंगा, मैं तुम्हेरे लिए प्रार्थना करूंगा, जब हम इस तरह की बातें लोगों से बोलते हैं, तो वो सच्चा होना चाहिए, हमारा जीवन, कुल मिला के कहा जाए, तो ह हमारा जीवन, हमारा आत्मिक जीवन दिखावा नहीं होना चाहिए, हमारा आत्मिक जीवन असल होना चाहिए, असली होना चाहिए, कभी आप मोबाइल फोन के लिए खरीदने के लिए दुकानों में गये हैं क्या, मोबाइल फोन खरीदने के लिए दुकानों में जाएंगे तो बड़ी दुकान होगी, तो एक से एक, एक से एक महंगे मोबाइल फोन सामने रखे रहते हैं, लेकिन ये आप हाथ बढ़ा कर उसको उठाएंगे, तो पता चलेगा कि वो तो सिर्फ मोबाइल का खोखा था, अंदर कुछ नहीं है, क्यों? इसलिए कि वो सैंपल है, हाँ, स इसके बाद वो एक खोखा आपको पकड़ा दे, मोबाइल के बदले, तो तो धोखा है, इसी तरह से जब हम इस संसार में प्रभू के अनियाईयों के रूप में जीवन बिताते हैं, तब मेरे और आपके जीवन से लोगों को जो मिलना चाहिए, वो सिर्फ बाहरी खोखा न अशनी होना चाहिए, फल होना चाहिए, ये है प्रभू के कहने का मतलब, प्रभु ये शुने जो इस संसार के सृष्टा है, उन्हें ने जीवन में ऐसा कोई कारी नहीं किया, जिस जो अकारण हो, प्रभू ने जो कुछ किया सबके पीछे एक कारण था, शंसार के प्रभु ने उस पेड़ के साथ जो किया वो शिश्यों के लिए पाठ था मेरे बच्चे मेरे बच्चों याद रखो तुमारा जीवन सचा होना चाहिए तुमारा जीवन असल होना चाहिए तुमारे जीवन में तुम मूँ से जो कहते हो वो तुमारे कर्म से दिखना चाहिए तुमारे कर्म में प्रगट होना चाहिए आज प्रभु हर भाई और बहन की मदद करे कि हम जरा मुड़कर अपने जीवन को देख सके जब प्रभु ईशु के एक अनियाई समाज में कहीं जाता है तो समाज में हर व्यक्ति उससे उम्मीद करता है कि ये व्यक्ति सच्चा, खरा दूसरों के साथ दया दिखाने वाला, दूसरों की जरूरतों में उनके लिए प्रार्थना करने वाला होगा लोग ये भी उम्मीद करते हैं कि वो जूट नहीं बोलेगा अपने जीवन में वो कप्ती नहीं होगा, धोका नहीं देगा जरा मैं और आप अपने स्वेम के जीवन को चाच कर देखें जिस समाज में हम रहते हैं, वहाँ लोग हमको किस नजरिये से देखते हैं जिस नजरिये से हमको देखते हैं, क्या हमारा जीवन वाकई में उस प्रकार का है वे हमारी तरफ देखते हैं तो वे उम्मेद करते हैं कि अंजिर के समान हम उनको चाया देंगे हम देते हैं क्या वे उम्मेद करते हैं कि अंजिर के समान मौसम में हम उनको फल देंगे मेठा फल देंगे परियाब तो फल देंगे जिससे की भूखा खाके तरप्त हो जाए और अपनी जरूरत के लिए फल तोड़कर अपने थेले में डाल ले क्या हमारा जीवन इस तरह का जीवन है इतना ही नहीं जब बाकी किसी भी पेड़ में फल नहीं है तब भी हमारा पेड़ हरा भरा दिखता है तो लोग ये उमीद करते हैं कि बाकी किसी से कोई उमीद नहीं है लेकिन इस भाई से ये इस बहन से मैं अपने जीवन में कुछ ना कुछ उमीद रख सकता हूं क्या आपका जीवन इस तरह का है आज अपने जीवन को जाच कर देखना देखने के लिए प्रभू हमारी मदद करें इसके साथ साथ प्रभू ने शुष्यों को एक बात और बताई थी यदि प्रभू की संतान, प्रभू का बच्चा, प्रभू का बेटा, प्रभू की बेटी यदि दूसरों को धोका देता है तो वो ये याद रखे कि प्रभू की तरफ से उसको सजा मिलेगी और वो सजा एकदम से फास्ट उसमें देर नहीं लगेगा तुरंत सजा मिलेगी उस पेड़ से प्रभू ने का और अगले सुपर उस पेड़ सुखा हुआ मिला ऐसा न सोचें कि मैं और आप दूसरों को धोका देखे बच जाएंगे ऐसा कभी नहीं होगा इन बातों के संदर में अपने जीवन को जाचने के लिए और यदि मेरे आपके जीवन में किसी तरह का बदलावट चेंज बदलावट यदि हमको करने की जरूरत है तो प्रभू हमारी मदद करें कि हम अपने आपको बदल सकें प्रभू के उपर आश्रे रख सकें और एक फलबंत अजीर के समान हम जी सकें इस संदेश को बंद करने से पहले इस पुल्पित से हटने से पहले एक बात और मैं बताना चाहता हूँ जो मैं हर संदेश आपको याद दिलाता हूँ वो यह है कि यदि आपने अपने जीवन में प्रभू ईश्यो को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड करके प्रभू ईश्यो के द्वारा नया जीवन नहीं पाया है तो जीवन की उपेक्षन ना करें प्रभू यदि अपने बच्चों को सजा देते हैं तो जिन्हों ने कभी प्रभू को ग्रहंड नहीं किया है वे जैसा आप बोएंगे निश्चित रूप से वैसा काटेंगे ऐसा नहो मेरे प्रीवाई मेरी प्रीवेहन यदि आपको प्रभू ईश्यो के द्वारा जो नव जीवन हमको मिलता है जो नया जीवन मिलता है उसका नभव नहीं हुआ है तो इस सभा के बाद हम ऐसे किसी से बात कीजिए हम इस बात को विस्तार से आपको समझाएंगे जिससे के आप प्रभू ईश्यो के द्वारा इस नई जीवन को पा सके आज इस तरह से आकर प्रभू के वचन का ध्यान करने के लिए और व्यावारिक जीवन के बारे में इतनी बाते देखने के लिए प्रभू ने हमारी मदद की उसके लिए मैं प्रभू का शुक्र गुजार हूँ बहुत ही ध्यान से आप लोगों ने ये बाते सुने आपका शुक्र गुजार हूँ प्रभू आप सब की मदद करें जै मसेखे प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रभचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रभचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं उनका कोई भी प्रभचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पार्ठ्यमला को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस, हो गया काम, अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोचसाहन देता है, जै मसीह की